दोस्तों आप देख सकते हैं राहूल गांधी उर्क पप्पू का पुतला वैसे फेमस होना हो लेकिन यह तो जरू फेमस हो गया मारो अधर दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है कि लोक सभा चुनाओं का जब से नतिजा आया है तब से जो विपक्षी निता है पहली बार देखा गया है कि वो भी जीत का साइन बना कर घूम रहे थे और लोक सभा में जो उनका ओवर कॉन्फिदेंस में कहूंगा वो देखते ही बनता है इसी ओवर कॉन्फिदेंस के चलते वे जो हमारे पपूजी है आप देख रहें जिनका यहां पर पुतला खड़ा है कोई सम्मान करने के लिए पुतला नहीं खड़ा यह आप यहां पर जूते से पता लगा सकते हैं कि इनोंने क्या हरकत की है यह तो हम सभी जानते थे कि यह तब से लगातार हिंदू ओपर कितना अत्याचार होता था उनके खिलाफ कैसी साजिशे होती थी वह हम सब देखते थे लेकिन अब खुले तोर पर यह पपूजी ने बोल दिया लोग सभा के अंदर कि हिंदू तो मतलब क्या ही बोले उनके बारे में कि इनसे बड़ा हिंसक कोई नहीं है भगवान शिवकी इनों ने वहां पर फोटो दिखाई मनलब जितना ही अपमान कर सकते थे खुले तोर पर वो किया गया तो आज मैं यहां पर गाजेबाद में हूं और गाजेबाद में बहुत सादा रोश देखा जा रहे हैं पूरे भारत वरस में पुतले ज लेकिन इससे पहले जानते हैं कि लोगों की जो नराजगी है वह बाक्रोश में कैसे बदल गई जी रामकिशोर जी आपने सुना ही है हम सबने सुना है मैं उस चीज़ को बार पर रिपीट नहीं करना चाहता लेकिन ऐसी मानसिक्ता आती कहां से मुझे यह समझना है सर हें लेकिन आज तक मैजुरीटी को आपने भी देखा होगा मैं आप से भी जाना चाहूंगा आप तक आपने भी देखा कि पहला यहां मैं देखता हूं कि जहां पर मेजुरीटी को इस तरह से गाली दी जाती है और मेजूरिटी कुछ करती नहीं है ऐसी बहुत सारी बोली वड़ी में फिल्में बनती है जिसमें हमारे हिंदू समाज को गलत दिखाए जाता है तो ऐसा कैसे संभव है कि पूरे भारत वर्ष के अंदर हिंदू क्यों इतना है हिंदू के इतनी सेहन शक्ति है वो क्यों आवा हिंदू की कमी है हिंदू को आगे आना चाहिए अगर मानसी रूप से बेकार हो रखा यह साधी पता नहीं कोई नजाइच किया होगा तो पता नहीं हमें लेकिन यह चूतिया आदमी है और यह कुछ भी बोलते रहता इसको जो है पर नहीं है तो फिरोज टान इसके दादा थे उनके जो है बंचरी का वहीं बात करेगा तो मेरे चूतिया है चूतिया है मानसी को रखाए यह पतानी सांस्थ कैसे इसको हिंदू यूर्दय के संसत बनाये जो कि हिंदू को यह सुचना चीज़ बहुत करा रहा है और बर्मा तो उनको ही जवाब देना चाहिए वांपर राहुल गांदी को पगड़ के उसके कान पर थपड़ थपड़ बरसाने चाहिए थे कि वो बोल के सरा है इतना है तबीज नहीं हमारे वहां के अंदर जो है है ना चूतिय चूतिय जो हिंदू है वही तो गाहा है और कौन मारा रहा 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 है रहुल गांदी जी ने बोला था जुलाई के अंदर पहले तो जी कूं लगा रहे हूं मिजे रहुल गांदी ने बोला था आठाट पांसो जुलाई में 8500 अगस्त में अब इनको पजाव अब इनको पीटो फटा है आप भी हाथ साफ करोगे आजी चचा जो हिंदुयों का विरोट करें वही हमारा नारा है मैं मानता हूं आग्रोस अपनी जगा है लेकिन सभीदान की किताबें लेराता रहता है वहाँ पे आपने देखा होगा लोग सभा में इनके विपक्षी न अब अनिराग ठाक ने पू天 टो इनकी बलती बंद हो गई सभीदान की किताब कभी खोलके नहीं एकोड़ा ही snackा electro बातेयों यह सबसे हुन में देखो इस पांदान ही देखि यो कि हमारा ने प्र Bronx हुं में और रिचेह मारे ने profiles दूप्टबारा किया उसमें लाखों हिंदू हमारे लाखों भारत मारे गए फिर इंद्रा गांधी आई इनरा गांधी ने भी आपको पता है दिली जला इंद्रागांधी चकर कितने पंजाबी भाई गए नहीं पाथ बंगला को देख लू आगाल की स्तीति ममताफ एनुऑ बंगलादेश पे उसको आप हमारी फोज लड़ी बंगलादेश में हमारे पैसे गये बना दिया बंगलादेश एक बावासीर बना दिया वहाँ पर चाहता तो उसको भारत में मिला सकते थे ना कमसे कम बेगर नहीं होते आज दर्धा बड़कते नहीं तो यह तो इसका पुरा तोbbles यह इंदू को यह सुरू से ही जातियों है ठीक है जब पहले कानुन मेरिज रिख बनाया बाकिव कोई मरुजट नहीं नहीं तो तो शुरू से इसने कभी हर जन तो कभी बैकवर्ड कभी फोरवर्ड तो जातिम इसलिए बाटा है कि इसको राज करना तु जानता है तो अंग्रोजी यह जो बोलता था ना कभी-कभी कि मोदी जी से 10 मिनट डिबेट करवा दो मैं बोलता हूं कि हमारे सामने राजोलों से डि लेख सकता है तो बजाया ही जाएक उसके उपर हिंदु विरोधी तो बजाया जाएगा क्यों भाजाया जाएगा तो अधिने नहीं आए का आगभी सबसे पहली बात तो राहुल गांदी को जो हमारे हिंदु समाज के जो सांसत बंढ़ के गए हैं उनका उन लोगों को उस् लेकिन अगर वो जो हिंदू शांसद हैं उन लोगों को उस समय बिरोध करना चाहिए था राहूल गांदी का हम तो कहते हैं कि उसको बंद कमरे में लेकर करके ठपर जूता चपल सब देना चाहिए था उसको जैसे वह खटाकर पैसे बाढ़ रहा था ना उसको खटाकर जूता कभी एहुला तंग बोलें कभी हिंदू आतंग बाद है कभियानी कि माज खाके जाएगा मंदिर में कि हां मंदिर में ये पताब कि कुछ कि नीनित यह जंदा चोड़ना ही था कुछ दो पहाइड हुआ है अच्छ तब शुक में लिए बहुत शर्मनागा के आपना के समयों से जूतों की माला पैनां के वह से पुटापा चडाना था यह मोदी जी हमारे सबका साथ सबके विखास के कारणा से हो गया मोदी जी बहुत अच्छे प्रदान मंत्रिया मगर जब अमारे इंडुटू की बात आती है के इतना अच्छा नहीं होने चाहिए के अमारे बारे में सब्सक्राइब कोई गुना थोड कर दोस्तों आप देखी सकते हैं लोगों में कितना आकरोश है चलो अब इस रावण का देहन्ट भी कर दिया जाए एक बार सभी लोग अपना हाथ साफ करने वाले होंगे तो करके सब्सक्राइब करो इसके ऊपर दोस्तों आप देख सकते राहूल गांधी पॉर्ख पपू का पुतला वैसे फेमस होना हो लेकिन यसी टिप पड़ी करके तो यह जरू फेमस हो गया मारो अधिक जिन्ना रहना दिए अधिक पड़ेश्यक पड़ा पड़ा कर दो